Hello beautiful ladies, welcome back to my channel. आज मैं पतली बॉर्डर वाली साड़ी कैसे वेयर करते हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले जो साड़ी है उसको चारों तरफ से हम टक करेंगे और ये पतली बॉर्डर वाली साड़ी घूंघट के साथ कैसे ड्रैप करते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। तो साड़ी को टक करने के बाद, साड़ी को चारों तरफ से टक करने के बाद अब हम पल्लू को साड़ी का लेंगे और उसको हम प्लेट्स में अरेंज करेंगे। तो जैसे पहले मैं वीडियो में बताती थी, इस तरह से बिल्कुल नहीं करना है आपको। आपको अपने फोर फिंगर का हेल्प लेना है प्लेट्स बनाने के लिए, क्योंकि ये बहुत ही पतली बॉर्डर है साड़ी का। तो इस तरह से आपको करना है। ये देखिए, फोर फिंगर से कलेक्ट करना है साड़ी को और अपने थंब अंगूठे के सहारे से उस प्लेट्स को दबा के रखना है। ये देखिए, मैं कैमरे में दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए, फोर फिंगर से हम कलेक्ट कर रहे हैं, ले रहे हैं साड़ी को और अपने अंगूठे से दबा रहे हैं। तो इस तरह से बहुत सुंदर प्लेट्स बनती हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से हमने बहुत ही सुंदर तरीके से प्लेट्स बना लिए हैं। अब हम इसको बॉर्डर से बॉर्डर को मिलाएंगे इस तरह से। बॉर्डर को बॉर्डर से मिलाने के बाद अब हम इसको सेफ्टी पिन से सिक्योर करेंगे, ताकि जो हमारा जो साड़ी का जो बॉर्डर है वो एक साथ बनी रहे, खुले ना। इस तरह से प्लेट्स बनाने के बाद हम सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद हम देखेंगे कि हमें कितना लेंथ चाहिए अपने साड़ी के पल्लू का। तो हम उतना दूर तक, उतनी ही लंबाई में हम फिर से बॉर्डर से बॉर्डर सेफ्टी पिन से पिन अप करेंगे। मैंने पिन अप कर लिया है और मुझे इतना लेंथ ही आंचल चाहिए था, जो कि मेरा आंचल रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है आंचल जो रेडी हो चुका है। अब इसके बाद हम फ्रंट्स के साड़ी का प्लेट्स बनाएंगे। तो इसको बहुत ही छोटे छोटे प्लेट्स बनाना है, ज़्यादा चौड़ा प्लेट्स नहीं रखना है क्योंकि ये साड़ी सिल्क का है। तो सबसे पहले हम नेवल के सामने एक हल्का सा साड़ी को उठाकर टक करेंगे ताकि हमें पता चले कि हमें कहाँ तक फिटिंग करना है साड़ी को। और उसके बाद अब हम प्लेट्स अरेंज करेंगे।
सभी प्लीट्स को कलेक्ट करने के बाद उसको कॉर्नर से पकड़ के सभी प्लीट्स को एक बराबर कर लेना है, समान कर लेना है, ताकि जो नीचे से आपको जो प्लीट्स है साड़ी का वो उठा उठा सा ना लगे। उसके बाद हम बेली बटन के सामने टक करेंगे साड़ी को। साड़ी को बेली बटन के सामने टक करने के बाद अब हम अपने पल्लू को शोल्डर से ठीक पीछे की ओर safety pin से सिक्योर करेंगे। साड़ी का पल्लू जो है उसको सिक्योर करने के बाद जो हमने फैब्रिक छोड़ा था अपने बैक साइड, ये आपको दिख रहा है राइट हैंड की तरफ, तो उस फैब्रिक को लेने के लिए लेफ़्ट साइड से हम अपने हाथ इन करेंगे और साड़ी का जो बॉर्डर है उसको ठीक करेंगे। सीधा करने के बाद जितना फैब्रिक खींचता है आप उसको खींच लीजिए। देखिए मैं इस तरह से खींच के फैब्रिक को फिटिंग कर रही हूँ। इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करना है, यानी हल्के हाथों से मोड़ना है और मोड़ने के बाद फिर टक कर देना है। और जो भी सामने से थोड़ी सी समटा हुआ रहेगा साड़ी उसको ठीक से सिक्योर करके पीछे की ओर ले जाना है एक्स्ट्रा फैब्रिक को। ध्यान दीजिएगा ज़्यादा फैब्रिक ना निकले, नहीं तो पीछे की ओर एक और प्लेट सी बनती दिखाई देगी जो कि बहुत ही ख़राब लगता है साड़ी में। देखिए कितने ही ब्यूटीफुल तरीके से प्लेट्स बन चुकी हैं। ये ठीक से अरेंज हो जाने के बाद अब मैं फ्रंट साइड जो आंचल है उसको मैं ठीक कर लेती हूँ। इस तरह से प्लेट्स को एक एक करके अपने हाथों से हल्की तरह प्रेस करके इसको सीधा करके बैठाना है ताकि ये देखने में बहुत ही अच्छा लगे। इसके बाद जो है एक्स्ट्रा safety pin है उसको खोल देना है। मेरा जो साड़ी वियर है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब सर पे पल्लू कैसे रखते हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले सर पे पल्लू ले लेना है।
ये देखिए इस तरह से, और हमें मार्क करना है, एक निशान सी लगा लेनी है या फिर पकड़ के रखिएगा आपके सेंटर पॉइंट कहाँ पे है पल्लू का। ये देखिए यहाँ पे सेंटर आ रहा है फैब्रिक का। यहाँ पे एक हम सेफ्टी पिन लगाएंगे। सेफ्टी पिन को अंदर की ओर से लगाना है। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद अब हम एक टिकटॉक क्लिप लेंगे, टिकटॉक पिन ले सकते हैं, बोल सकते हैं आप इसको। इस तरह से हम पिन को अंदर सेफ्टी पिन के अंदर इन करेंगे। ये देखिए इस तरह से सेफ्टी पिन के अंदर से हमने इन किया और इसको हम बालों के साथ टक कर देंगे। अब देखिए जो हमारा पल्लू है वो सिक्योर हो चुका है और इस तरह अगर मैं पल्लू छोड़ भी देती हूँ तो ये गिर नहीं रहा है। बहुत ही अच्छी तरीके से पल्लू सिक्योर हो चुका है। तो प्लीज़ फ्रेंड आप बताइएगा ये जो मेरा saree draping वीडियो है वो कैसा लगा, और प्लीज़ आप हमें कमेंट कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत सारे वीडियोस जो है जो कि मैं बनाऊंगी और ट्यूटोरियल से भरा रहेगा, तो प्लीज़ आप सब हमें मुझे सपोर्ट कीजिए और मुझे ढेर सारा प्यार देते रहिए।